इन दिनों भूचपूरी एक्ट्रेस मोनालिसा के सितारे बुलंदी पर हैं। बिग बॉस दस की कंटेसन बनने के बाद मोनालिसा ने खूब नाम और चोहरत बटोरी है। वो लगातार बड़े प्रोजेक्स का हिस्सा बनी हुई है। अब मोनालिसा स्टार प्लस के शो नजर में दिखने वाली हैं। इसमें मोनालिसा के किरदार की बेटी का खैर उसके दादा दादी रखते वे दिखाई देंगे। फ्लैशबैक के जरीए बताया जाएगा कि मोनालिसा डायन कैसे बनी। मोनालिसा की बेटी की कहानी भी साथ-साथ चलेगी। फिलाल ये डायन दर्शकों को डरा पाती है या नहीं ये देखना और भी इंट्रेसिंग होगा। आपको ये डायन कैसी लगी आप कमेंज के जरीए जरूरूर। इन दिनों भूचपूरी एक्ट्रेस मोनालिसा के सितारे बुलंदी पर हैं। बिग बॉस दस की कंटेसन बनने के बाद मोनालिसा ने खूब नाम और शोहरत बटोरी है वो लगातार बड़े प्रोजेक्स का हिस्सा बनी हुई है। अब मोनालिसा स्टार प्लस के शो नजर में दिखने वाली हैं। ये एक हॉरर शो होगा जिसमें मोनालिसा डायन का रोल निभाएंगी हाली में शो का प्रोमो रिलीस किया जा चुका है। शो में खूबसूरत मोना को डायन के रूप में देख फैंस के होश उडगए हैं। प्रोमो में मोना काली सारी, लंबे नाकून और लंबी चोटी में नजर आ रही हैं। उल्टे पैरों के साथ वो घर में घुस रही हैं। डायन की नजर पढ़ते ही राठों परिवार में खलबली मच जाती है। ये शो 30 जुलाई से राद 11 बजे ओन एर किया जाएगा, नजर कॉमेडी सीरिल हर शाक पर उलू बैटा है को रिप्लेस करेगा। शो की बात करें तो इसमें मोनालिसा के किरदार की बेटी का खैर उसके दादा-दादी रखते वे दिखाई देंगे। फ्लैश बैक के जरीए बताया जाएगा कि मोनालिसा डायन कैसे बनी। शो का प्रोमो रिलीस किया जा चुका है। कि मोनालिसा डायन कैसे बनी। मोनालिसा की बेटी की कहानी भी साथ साथ चलेगी। फिलाल ये डायन दर्शकों को डरा पाती है या नहीं ये देखना और भी इंट्रेस्टिंग होगा। को ये डायन कैसी लगी आप कमेंस के जरी है जरूर। कि मोनालिसा जरूर।